हेलो students, आप सबका हमारे चैनल पर फिर से स्वागत है। एनएसपी के बारे में हम लोग पिछले वीडियो में बात किए हैं कि किन का कैसे सिलेक्शन होता है, किन को फॉर्म कैसे भरना है। तो प्रोसेस तो नहीं बताए थे, लेकिन फॉर्म किन को भरना है ये वहाँ पर बताए थे, सिलेक्शन कैसे होता है ये बताए थे। तो ये देखिए, उसी को थोड़ा सा बता देते हैं और आज हम आगे वीडियो में बात करेंगे कि प्रोसेस क्या है, कैसे हम लोग एनएसपी पर ऑनलाइन फॉर्म भरते हैं, fresh एप्लीकेशन कैसे डालते हैं, step by step, renewal NSP का कैसे हम करते हैं, स्टेप बाय स्टेप देखेंगे। फिर Institute जो है या कॉलेज वगैरह जो भी रहते हैं वो कैसे सब्जेक्ट को ऐड करता है, कैसे वेरीफाई करता है स्टूडेंट का, स्टूडेंट कैसे अपने स्टेटस को चेक कर सकता है, और कोई अगर समस्या हो तो Complaint कैसे करेगा, कैसे शिकायत करेगा, वो सारी चीज़ को हम लोग देखेंगे। तो कट ऑफ जो है ये दिया गया है, पहले इस पर बात कर लें। तो इस पर बात करने के पहले आगे हम लोग आप सबसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल पर जो पहली बार आए हैं कृपया करके सब्सक्राइब कर दीजिएगा हमारे चैनल को और बेल आइकन दबा दीजिएगा। तो ये कट ऑफ ऊपर नीचे होता रहता है, इसका कारण है कि हमारे पास ये दो स्कोप है। स्कोप देख लीजिए कि बेरासी हज़ार स्टूडेंट हमको पर एनम चाहिए, हर साल चाहिए, जिसमें इकतालीस हज़ार लड़का और इकतालीस हज़ार लड़की होने चाहिए। तो अब जब इतना स्टूडेंट चाहिए, उसके बाद ये पॉलिसी है रिजर्वेशन का, ये भी यहाँ पर मैटर करता है कि एससी में पंद्रह परसेंट कैंडिडेट चाहिए, एसटी में साढ़े सात परसेंट चाहिए, ओबीसी में सत्ताईस परसेंट चाहिए और हॉरिजॉन्टली जो है हैंडीकैप्ड जो होते हैं वो पाँच परसेंट चाहिए। तो ये मान लीजिए एससी में पंद्रह परसेंट हमको स्टूडेंट चाहिए, तो एससी में पंद्रह परसेंट जितने विद्यार्थी होंगे उसका ले लिया जाएगा। और हायर मार्क्स कितना गया है एससी में, ऊपर से पंद्रह परसेंट विद्यार्थी का सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये कट ऑफ ऊपर नीचे नंबर के आधार पर जा सकता है, परसेंटेज फिक्स होता है, नंबर फिक्स नहीं होता है। इसी कारण से ये कट ऑफ जो देख रहे हैं ये अलग है। ओबीसी में सत्ताईस परसेंट है तो सत्ताईस परसेंट हो सकता है कि वो कितना नंबर तक जाएगा, ये कोई गारंटी नहीं है। इसी कारण से ये देखिए कि मान लीजिए फीमेल का साइंस का है और ओबीसी का, ओबीसी कैटेगरी का लड़की है और साइंस पढ़ती है तो तीन सौ बारह ही गया है कट ऑफ, जो कि बहुत ज़्यादा परसेंटेज नहीं है, लेकिन इसमें कैंडिडेट ज़्यादा नहीं होंगे तो इसीलिए इतना रहा, जबकि जनरल में तीन सौ पैंसठ कट ऑफ गया है। तो ये परसेंटेज कितना लेवल पर जाएगा ये कोई निश्चित नहीं है। अब इसका प्रोसेस क्या है हम लोग उस पर चलते हैं।
ये N S P two point zero operation manual भी two point O P D F है, ऑपरेशन मैनुअल है, कैसे ऑपरेट करेंगे, इसके क्या क्या नियम है, ऑपरेशन मैनुअल है। ये इकतालीस पेज में है, तो लगता है कि बहुत बड़ा होगा, लेकिन अब बाद में सिर्फ वो स्क्रीनशॉट है जो अटैच किया गया है कि कौन-कौन सा मेनू वहाँ पर दिया गया है। ये नेशनल इंफॉर्मेशन सेंटर जो है, यानी नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर के द्वारा ये जनरेट किया गया है, ये बताया गया है। इसको ऐसे यूज नहीं कर सकते हैं, लेकिन चूँकि नियम है इसलिए हम लोगों को जानना चाहिए। पहले एनएसपी के बारे में कहा गया है कि एनएसपी क्या है। The national scholarship portal version 2.0 जो है is a unique and simplified platform, एक प्लेटफॉर्म है ये, created for student to help them to avail benefits of educational scholarship in an efficient and transparent manner. इसको कैसे आसानी से विद्यार्थी को स्कॉलरशिप दिया जाए उसके लिए ये बनाया गया है। The main objective of National Scholarship Portal is to provide automation, streamlining and effective management of processes related to applicant receipt, processing, sanction and disbursal of centrally sponsored scholarship schemes of students. यानी कि विद्यार्थियों को छात्रवृत्ति जो मिलता है उसके लिए कई प्रोसेस में गुजरना होता था। फॉर्म भरना है, फिर उसको लाइन पर लगाना है, रिपोर्ट जमा करना है, वहाँ पर वेरिफिकेशन वगैरह होगा, तो कई प्रोसेस, लंबे प्रोसेस होता था, इसमें कई खामियां भी होती थी। इस कारण से ये ऑटोमेटिक सिस्टम बना दिया गया है कि एक बार डाटा लोड कर दिया जाए फिर उसको Renewal करते जाए। तो ये ऑनलाइन जब डाटा जब होने लगा है तो इसमें एरर कम होने का चांस रहता है और लोग सही डाटा देते हैं। इसमें वेरिफिकेशन हर लेवल पर होता है, तो इसलिए यहाँ पर फर्जी होने का चांस नहीं है। विजन एंड मिशन क्या है इसका? तो the national scholarship portal is a single stop solution for end to end scholarship process right from submission of student application. ये कैसे काम करता है लास्ट तक, इसमें एप्लीकेशन स्टूडेंट से लिया जाता है, वेरिफिकेशन किया जाता है, सैंक्शन किया जाता है, डिसबर्सल किया जाता है to end beneficiary for all the scholarship provided by the government of India. जो भारत सरकार देती है बेनिफिट स्टूडेंट को, वो सारा एक ही प्लेटफॉर्म पर हो जाता है। The mission mode project यानी एमपीपी जिसको कहते हैं, of national scholarship portal under the national e government government's plan aims at providing common electronic portal for implementing various scholarship schemes launched by the union government, state government and union territory across the country. केंद्र सरकार, राज्य सरकार और केंद्र शासित प्रदेश जो भी स्कीम लॉन्च करती है वो सबको एक साथ यहाँ पर देने का प्लानिंग किया जाता है।
Thus this initiative aims at providing a simplified, mission oriented, accountable, responsible and transparent, जिसको स्मार्ट कहते हैं, system for faster and effective disposal of scholarships applications and delivery of funds directly into beneficiary account without any leakage. कहीं पर लीकेज नहीं होता है, डायरेक्ट स्टूडेंट के खाते में पैसा चला जाता है, इसलिए ये सिस्टम बहुत ही अच्छा है। नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल फीचर्स क्या-क्या है, इसके क्या-क्या विशेषताएं हैं, वो यहाँ पर दिया गया है। The main features of national scholarship portal includes following points. कुछ पॉइंट में है, students can register and submit their application online. अब ऑनलाइन विद्यार्थी जो है इस फॉर्म को भर सकता है रजिस्टर करके। For applying for centrally state sponsorship scholarship schemes from anywhere at any time. पूरी दुनिया में कहीं से भी और किसी भी समय ऑनलाइन अप्लाई कर सकता है। ये फ़ायदा हुआ, कॉलेज जाने की ज़रूरत नहीं है। Students can view track the status of their own application with user ID and password generated by the system. जब आप ऑनलाइन करेंगे रजिस्ट्रेशन करके तो आपको एक यूज़र आईडी और पासवर्ड मिलेगा, उसको देख करके आप अपना स्टेटस कभी भी चेक कर सकते हैं, ट्रैक कर सकते हैं कि क्या स्थिति है। Students can renew their applications with same credential यानी स्टूडेंट आईडी और पासवर्ड। आपका जो पहले आईडी पासवर्ड है उसी के साथ, यानी उसी से लॉगिन करके आप अपने एप्लीकेशन को रिन्यूअल भी कर सकते हैं। अगले साल से ये रिन्यूअल होने लगता है। फर्स्ट बार फ्रेश एप्लीकेशन होता है, सेकेंड साल से रिन्यूअल होता है। जैसे कि आप तीन साल का बीए कर, कर रहे हैं तो तीन साल तक आपको पैसा लेना है दस दस हज़ार रुपये साल में, तो आप जो है एक साल तो फ्रेश अप्लाई कर दस हज़ार मिल गया, लेकिन अगले साल फिर से रिन्यूअल जब तक नहीं करेंगे तब तक आपको नहीं पैसा मिलेगा। रिन्यूअल करने का अर्थ होता है कि आपने पढ़ाई जारी रखा है, पढ़ाई छोड़ा नहीं है, इसलिए इसको ऐसा कहा गया है। Uploading of documents by students in support of their claim. अब स्टूडेंट जो क्लेम करता है उसके सपोर्टिंग में वो डॉक्यूमेंट भी लगाना पड़ता है उनको, जैसे कि income, marksheet, bank account details, category, caste certificate E C. अब वो विद्यार्थी को बताएगा ना इनकम सर्टिफिकेट के माध्यम से कि आठ लाख से उनका इनकम कम है, मार्कशीट से बताएगा कि उनका सिलेक्शन हुआ है इसमें, बैंक अकाउंट डिटेल्स वो अटैच करेगा ताकि पता चले कि उनका अकाउंट में ही पैसा जा रहा है। कैटेगरी और कास्ट सर्टिफिकेट लगा करके वो बताएगा कि हमारा रिजर्वेशन में इस कैटेगरी में आता है। Be enabled for easy verification and transparency, और ये आसानी से वेरिफिकेशन करने में सुविधा देता है और ट्रांसपेरेंट होता है, इसको आसानी से कोई चेक कर सकता है।
Provision of SMS and email alerts to the stakeholders such as institution and students at various stage of processing. विद्यार्थी का किस किस स्टेज से ये एप्लीकेशन गुजर रहा है, उस स्टेज का उनको मैसेज और ईमेल समय समय पर आते रहता है। ये भी अच्छा प्रोविज़न है। Renewal of the applicant application by the institution only by importing the application from previous year. Renewal जो है एप्लीकेशन का वो Institute करता है ताकि वो वेरीफाई तो पहली बार ही कर लिया रहता है, इसलिए अगले साल रिन्यू करके ये Institute ही करता है। विद्यार्थी को भी करना पड़ता है, लेकिन एप्लीकेशन को Institute लेवल पर भी वेरीफाई होता है, तो वो कंफर्म करता है कि हाँ ये अगले क्लास में चला गया है। Role based unique login ID and password will be made available for all stakeholder. सभी को ये आईडी पासवर्ड उपलब्ध कराया जाता है। Auto and bulk processing of scholarship application by institute. Institute जो है ऑटोमेटिक उसको प्रोसेसिंग में डाल देता है वेरीफाई करके। Easy scholarship sanctioning process for sanctioning authorities, आसानी से ये सैंक्शन कर दिया जाता है। Auto disbursal of scholarship to students bank account, जैसे ये सैंक्शन होता है वैसे ही पैसे भी अकाउंट में चल जाते हैं, ये ऑटो डिस्बर्सल होता है। Easy monitoring of scholarship by the department and state authority, और इस स्कॉलरशिप को आसानी से विभाग और राज्य सरकार मॉनिटर कर पाता है। Guidelines for filling online scholarship application form on national scholarship portal for 2016-17, ये 16-17 का नियम है, इसलिए उस समय और उसके बाद अभी वर्तमान में भी यही नियम लागू होता है। और वो नियम क्या है वो यहाँ पर बताया गया है। फॉर Students, Students को क्या करना है, कैसे क्या करना है, उनके लिए क्या नियम है। तो पहला है point, Aadhaar number has has been made optional. विद्यार्थियों के पास बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे अभी भी हैं जिनके पास आधार नंबर नहीं है, तो इसलिए उनको लाभ मिले, आधार नंबर के कारण उनको लाभ मिलने से वंचित न हो, इसलिए ये ऑप्शनल रखा गया है। Students not having Aadhaar number can register with enrolment ID. जिनको आधार नंबर अभी तक नहीं आया है, उन्होंने सिर्फ इनरोलमेंट किया है, तो उस आईडी से भी वो यहाँ पर काम कर सकते हैं। और bank passbook for academic session सोलह सत्रह, सोलह सत्रह में अब उस समय बहुत लोगों का नहीं बना था, इसलिए बैंक अकाउंट से भी वो आगे बढ़ सकते हैं। Applicants are advised to go through information bulletin carefully and acquaint themselves with all requirement in respect to full fill up the scholarship form on National Scholarship Portal दो हज़ार सोलह सत्रह। विद्यार्थी कहा गया कि आप खुद नियम को पढ़ें और आगे बढ़ें। It will be the sole responsibility of applicant to make sure that he she is eligible to apply and fulfills all the conditions prescribed for the scholarship. यहाँ पर विद्यार्थी को ही, अप्लीकेंट को ही रिस्पॉन्सिबल माना गया है कि आप एलिजिबल हैं तो अप्लाई करिए और कंडीशन को पूरा कर रहे हैं कि नहीं।
क्योंकि अभी हमने पहले दिखाया है कि कट ऑफ के जो आया है कट ऑफ नंबर, उससे ऊपर जिनका नंबर है वो सेलेक्टेड हैं, खुद भी मान सकते हैं। वो सरकार भी उसका एक कट ऑफ लिस्ट जारी कर देता है। दूसरा उसका लिस्ट जो सिलेक्शन जिसका हुआ है, जैसे बिहार बोर्ड ने डाला है, पिछली वीडियो में हमने बताया है, तो उसमें भी उस विद्यार्थी का नाम है जिनका सिलेक्शन हुआ है, तो वो फॉर्म भरेंगे। लेकिन सरकार तो लिस्ट निकाल देती है, सरकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी उतना ही है। अब विद्यार्थी यानी अप्लीकेंट का ये रिस्पॉन्सिबल हो, हो जाता है कि वो फॉर्म को सही सही भरें। If ineligibility of the applicant is detected at any stage, अगर अयोग्य विद्यार्थी को माना जाता है किसी भी लेवल पर, तो बिफोर और after the applying for the scholarship scheme और during any stage of verification by authorities, किसी भी अवस्था में, तो his her scholarship will be cancel without any notice. तो उनके स्कॉलरशिप मिलने वाला जो संभावना है उसको किसी भी स्तर पर बिना सूचना के कैंसिल किया जा सकता है। Disciplinary action will be taken against him her, और एक एक्शन भी, कानूनी एक्शन लिया जा सकता है। Further he she will be blacklisted to opt for scholarship sponsored by central government for period of five years. और एक्शन, एक्शन यही लिया जाएगा कि अगले पाँच साल तक वैसे विद्यार्थी को फिर कोई छात्रवृत्ति न दी जाए। अब ये रिस्क हो गया थोड़ा सा। Applicant must check that all details provided by him her are correct before final submission as there will be no provision to edit details thereafter. Final form जमा करने के यानी भरने के पहले, जब आप ऑनलाइन फॉर्म भरते हैं तो फाइनल सबमिट करने के पहले एक बार रीचेक करने के लिए कहा जाता है। तो ये आप डाटा को चेक कर लीजिए बार बार, ताकि सही सही डाटा जाए। अगर आप फाइनल सबमिट कर देते हैं और बाद में पता चलता है कि कुछ गलती हो गया है तो वो एडिट नहीं होता है, इसीलिए नियम बताया गया है। Mode of submission of application for scholarship will be online and no other mode for the same will be entertained. Online form ही सिर्फ भरा जाएगा, इसके अलावा और कोई ऑप्शंस नहीं है, ऑफलाइन का कोई चारा नहीं है, इसलिए उसको एंटरटेन नहीं किया जाएगा। Titles and labels marked as star are compulsory in application. Application form जब आप ऑनलाइन भरते हैं या ऑफलाइन भी भरते होंगे कोई फॉर्म, तो देखते होंगे कि कुछ कॉलम के पास जो है कुछ टेबल में स्टार मार्क रहता है। तो स्टार का मतलब है कि वो कंपलसरी है भरना, उसका डाटा आपको देना ही होगा। अगर नहीं देते हैं तो फिर आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। अब आगे प्रोसेस है online fresh submission of application form for scholarship. अब किसी का इस साल सिलेक्शन हुआ है तो वो कैसे फॉर्म भरेगा, उसके लिए क्या प्रोसेस है, ये प्रोसेस हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं। Online submission of application form can be done through the website. Website ये दिया गया है W W W dot scholarships dot G O V dot in. इस वेबसाइट पर पहले जाना है।
इंटरनेट एक्सेस पॉइंट से, यानी किसी ब्राउज़र से, मुख्य रूप से क्रोम यूज़ करते हैं लोग, क्रोम, फायरफॉक्स, इंटरनेट एक्सप्लोरर, यानी क्रोम बहुत फेमस है, तो आप क्रोम से चल जाइए। और वहाँ पर कहा गया क्या करना है, तो इस वेबसाइट पर जब जाते हैं तो आपको ये ये मेनू दिखेगा। जैसे इस पर जाएंगे तो क्रोम के माध्यम से तो click on apply for fresh on home page, ये होम पेज आपको दिखेगा। देखिए इसको फुल व्यू दिखाते हैं, क्या स्क्रीन पर दिखता है। ये है, ये जब दिखेगा तो इसमें जहाँ ये तीर बना हुआ है, ये तीर के बारे में कहा गया है। देखिए ऊपर में क्या क्या हेडिंग है, apply for fresh, apply for renewal, new user registered now, ministry guest login, check eligibility. ये सभी ऑप्शंस के बारे में अभी बताएंगे हम लोग, चर्चा करेंगे इस पर। लेकिन अप्लाई जिसको फ्रेश करना है वो अप्लाई फॉर फ्रेश से भी कर जा सकते हैं, या आप न्यू यूजर और रजिस्टर्ड नाउ से भी जा सकते हैं। तो अप्लाई फॉर रजिस्टर फ्रेश से यहाँ पर बताया गया है, तो अब इस आपको इससे जाना है। जैसे इस पर जाएंगे तो आगे कहा गया है कि a new web page requesting to enter the preliminary data as required for the registration is displayed. तो रजिस्ट्रेशन का जो हम बात कर रहे थे यहाँ पर new user registration now, register now, उसका ये पेज खुलेगा, तो वो ये पेज होगा। इस पेज में आपको कुछ डाटा भरना है। क्या क्या भरना है, तो स्टेट ऑफ डोमिसाइल, आप किस राज्य के निवासी हैं, स्कॉलरशिप कैटेगरी, कौन सा स्कॉलरशिप कैटेगरी है, पोस्ट मैट्रिक भरना है इसमें, नेम ऑफ स्टूडेंट, स्टूडेंट अपना नाम भरेगा, डेट ऑफ बर्थ देगा, जेंडर मेल फीमेल बताएगा, मोबाइल नंबर अपना देगा, ईमेल आईडी देगा और आइडेंटिफिकेशन डिटेल्स देगा, एक पहचान अपना, चाहे वो उसका आधार कार्ड हो या और कुछ हो, एक अपना पहचान वो चेहरे पर तिल वगैरह ये भी दिया जा सकता है। अब जो यहाँ पहचान मांगेगा, या चूँकि पूरा क्लियर नहीं किया है तो वो पहचान यहाँ पर देना है। उसके बाद ये कैप्चा जो रहेगा वो कैप्चा को डालना है। ये नंबर, ये नंबर के बगल में जो एरो बना हुआ है उस पर क्लिक करेंगे तो ताज़ा और नया कैप्चा आ जाएगा, तो उसको ही डालेंगे और रजिस्टर करेंगे। रजिस्टर पर क्लिक करेंगे तो fill all the details corresponding to the titles labels appearing on the registered page, those mark as star are compulsory required to be filled. यहाँ पर देखिएगा सब पर जो है स्टार लगा हुआ है, इसलिए हर एक कॉलम यानी ईमेल पर नहीं लगा, ईमेल आप नहीं भी देंगे तो काम चलेगा, ईमेल को छोड़ करके सभी पर स्टार लगा है, इसलिए सबको भरना आवश्यक है। After successfully get registration done, applicants will get their student registration ID. जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन करेंगे तो आपको इस तरह से एक पेज खुलेगा और इस तरह स्क्रीन पर आपको दिखेगा कि स्टूडेंट रजिस्टर्ड सक्सेसफुली, स्टूडेंट का रजिस्ट्रेशन हो गया और एक ये आईडी मिलेगा। एक आईडी यहाँ पर दिख रहा है, जैसे यूपी करके है तो उसी तरह से जिस स्टेट के रहेंगे उसका दो अक्षर वहाँ पर रहेगा। जैसे कि बिहार वाले स्टूडेंट अगर करते हैं तो बी आर से शुरू होगा, यूपी वाले करेंगे तो यूपी से शुरू होगा। तो अलग अलग स्टेट का कोडिंग है, वो कोडिंग शुरू में रहेगा। उसके बाद जिस सेशन के लिए आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं वो सेशन वहाँ पर रहेगा। जैसे कि यहाँ पर लिखा है यूपी बीस सोलह सत्रह, यानी दो हज़ार सोलह सत्रह के लिए ये एप्लीकेशन गया है। तो kindly note it down for future reference, आपको जो है ये नंबर डाउन कर लेना है, लिख लेना है। This will serve as your login ID, और ये लॉगिन आईडी के रूप में काम करेगा। And password sent at your registered mobile number, और पासवर्ड आपके मोबाइल पर चला गया है। और कंटिन्यू पर यहाँ से क्लिक करना है। Through student registration ID applicants will be able to log in into the account. जब आपको एप्लीकेशन का आईडी मिल गया तब आप लॉगिन कर सकते हैं अपने अकाउंट पर जाने के लिए। वहाँ पर आईडी और पासवर्ड आपको देना है, कैप्चा फिर बगल में देना है। अगर आप आईडी भूल जाते हैं तो फॉरवर्ड एप्लीकेशन आईडी पर क्लिक करके और जो डाटा मांगा जाएगा वो बता करके आप आईडी फिर से निकाल सकते हैं, पा सकते हैं। आफ्टर सक्सेसफुल लॉगिन, जब आप लॉगिन कर लेते हैं तब आपको वेलकम पेज इस तरह से खुलेगा। वेलकम पेज खुलेगा, वेलकम पिंकी जैसे यहाँ पर लिखा है, आपका वहाँ पर नाम लिखा रहेगा और उसके नीचे आपका आईडी रहेगा। और ये बगल में देखिए क्या क्या लिखा है, application form, check your data, ये जो बोल्ड में भी लिख दिया गया है इसको जूम करके, print your application, log out, ये सब ऑप्शन है। इस पर आपको क्या करना है, तो शुरुआत कैसे करेंगे, तो पहले एप्लीकेशन फॉर्म भरेंगे, फॉर्म भरा रहेगा तो बाद में फिर हम कभी भी चेक कर सकते हैं दूसरे ऑप्शन से, और प्रिंट भी कर सकते हैं। एप्लीकेशन जब करिए और उसको कॉलेज में अगर जमा करने के लिए कहा जाए तो प्रिंट करके उसको कॉलेज में जमा करेंगे। और जब भी बाहर आपका काम हो जाए तो लॉग आउट करना नहीं भूलेंगे। ये यहाँ पर मेनू बताया गया है, जो जो वैसे वैसे काम करना है। ऑन क्लिकिंग एप्लीकेशन फॉर्म, जैसे ही आप एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करेंगे, क्योंकि आपको शुरू में अभी आए हैं अप्लाई करने के लिए, तो आइकॉन एप्लीकेशन पर करेंगे क्लिक तो applicant will direct to the application screen as shown below. तो आपके सामने एक ये फॉर्म खुल जाएगा, एप्लीकेशन फॉर्म कहते हैं इसको। इसमें सारा डिटेल्स आपको भरना है, किस स्टेट के आप हैं, स्कॉलरशिप कैटेगरी क्या है, प्री मैट्रिक पोस्ट मैट्रिक, यानी मैट्रिक से पहले वाले हैं, एट नाइन टेन वाले बच्चे हैं तो प्री मैट्रिक भरेंगे, इन मैट्रिक के बाद वाला इंटर बी ए एम ए वाले हैं तो आप पोस्ट मैट्रिक भरेंगे। फिर नाम, date of birth, gender, religion क्या है, कैटेगरी क्या है, फादर्स नेम क्या है, मदर्स नेम क्या है, एनुअल इनकम कितना है जो आपका सर्टिफिकेट में रहेगा, आय सर्टिफिकेट में वो भरना है। Aadhaar number, mobile number, email ID, email ID में यहाँ पर देखिए स्टार नहीं है। और डे स्कॉलर और हॉस्टलर, आप रोज़ घर से पढ़ने आते हैं या हॉस्टल में रहते हैं, यहाँ पर बताना है। आपके संस्थान में अगर हॉस्टल की सुविधा हो तभी हॉस्टलर देंगे, नहीं तो डे स्कॉलर देंगे। एकेडमिक डिटेल्स में आपको अपने पढ़ाई के बारे में बताना है, कौन-कौन सा कोर्स आपने पास किया है, कितना नंबर आया है, उसी के बारे में यहाँ पर कहा गया है। सेलेक्ट your Institute, अपना किस कॉलेज संस्थान का आपका नाम है उसको यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। कौन से क्लास में है, क्लास कब से शुरू हुआ, तो एडमिशन का जो डेट रहेगा रिसीविंग में, रसीद में, वो डेट डालना है और रेगुलर डालना है। और जो ऑनलाइन कोर्स करते हैं ओपन यूनिवर्सिटी वाला कोर्स, तो वो यहाँ पर रेगुलर नहीं डालते हैं, कॉरस्पॉन्डेंस डालते हैं। फिर आपने अब जैसे यहाँ पर दिया है प्री मैट्रिक का एट क्लास का, तो एट क्लास के पहले कौन क्लास हुआ था, सेवन क्लास आपने पास किया है, कब पास किया, कितना नंबर आया उसमें, वो सब देना है। क्या आपने कॉम्पिटिटिव एग्जाम क्वालिफाई करके आया है, ये सब चीज़ आपको डाटा देना है। स्टार नहीं है, अगर आपको कंपटीशन करके आए हैं तो दीजिएगा, नहीं तो छोड़ दीजिएगा। एडमिशन फ़ी कितना लगा है, ट्यूशन फ़ी कितना लगा है, मिसलेनियस फ़ी कितना लगा है, ये सारा यहाँ पर फ़ी चार्ट आपको कॉलेज का बताना है। ये रसीद में सब लिखा रहता है, एडमिशन रसीद जो होता है उसमें ये डाटा रहता है। बेसिक डिटेल्स आपको बताना है कि आप अनाथ तो नहीं हैं, डिसेबिलिटी कुछ हैंडीकैप्ड तो आप नहीं हैं, और अनमैरिड मैरिड क्या है, मैरिटल स्टेटस बताना है, पेरेंट्स क्या करते हैं, प्रोफेसर उनका वो बताना है। फिर अपना बैंक अकाउंट और आईएफएससी नंबर बताना है। ये पर्सनल डिटेल्स है। सेव एंड कंटिन्यू कर देना यहाँ से। The application form contain three important segment. इस तरह से इसमें जो पूरा फॉर्म अभी देखे तो उसमें तीन सेगमेंट है, तीन खंड हैं। क्या क्या है, तो पहला में है रजिस्ट्रेशन डिटेल्स, सेवन ए कहा गया, रजिस्ट्रेशन इसमें डिटेल्स किया गया है। दूसरा में है एकेडमिक डिटेल्स, अपने पढ़ाई के बारे में है कि कौन कौन से क्लास में हम लोग पढ़ रहे हैं, ये एकेडमिक डिटेल्स हुआ। सेलेक्ट your institute वगैरह, हम्म, कौन बोर्ड से पढ़े हैं नहीं है, ये सारा चीज़। और तीसरा पॉइंट क्या है, बेसिक डिटेल्स, इसमें आपको अकाउंट नंबर से संबंधित आपको सूचना देना है। ये बेसिक डिटेल्स है। आप आ, क्या हैं, आ, ये हैंडीकैप्ड नहीं है, मैरिड या अनमैरिड हैं, ये सारा चीज़ का आईएफएससी कोड और बैंक अकाउंट ये आवश्यक चीज़ है, ये देना यहाँ पर ज़रूरी है। सेव एंड कंटिन्यू करके आगे बढ़ेंगे। On clicking save and continue next page आपको इस तरह से खुलेगा। आपको ये जब पेज, पेज खुलेगा तो स्टेट किस राज्य से है, किस ज़िला से है, कौन सा ब्लॉक है, अपना वहाँ पर एड्रेस कॉन्टैक्ट डिटेल डालना है। विद्यार्थी को अपना सारा डिटेल्स यहाँ पर डालना है, घर का पता पिन कोड के साथ में।
उसके बाद स्कीम डिटेल्स, तो प्री मैट्रिक पोस्ट मैट्रिक आपने जो ऊपर में सेलेक्ट किया था वही यहाँ पर लिखा जाएगा ऑटोमेटिक। उसके बाद अपलोड डॉक्यूमेंट्स, आपको ये डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है। कौन कौन सा करना है, तो डोमिसाइल सर्टिफिकेट ये बताएगा कि आप बिहार के हैं। स्टूडेंट फोटोग्राफ, अपना फ़ोटो देना है। Institute वेरिफिकेशन फॉर्म, आप संस्थान का एक फॉर्म होगा वो यहाँ पे देना है, यानी बोनाफाइड सर्टिफिकेट कहिए यहाँ पे देना है। Self declaration of income certificate by student, income certificate लगाना है। Self declaration of minority community certified by the student, जिस कैटेगरी के हैं वो उसका अपना कैटेगरी वाला जाति सर्टिफिकेट लगाएगा। Self attested certificate of previous academic marksheet, आपने पहले के क्लास जो पास किया है उसका मार्कशीट लगाएंगे। और जहाँ जहाँ सेल्फ अटेस्टेड लिख, लिखा है वहाँ पर अपना साइन भी करके तब उसको अपलोड करेंगे। Fee receipt of current year course year, अभी आपने एडमिशन लिया है तो उसका फ़ी रसीद क्या है उसको यहाँ पे लगाना है। Proof of bank account in the name of student, विद्यार्थी के नाम से ही खाता है, अकाउंट है, उसके प्रूफ के लिए पासबुक का फोटोकॉपी यहाँ पे लोड करेंगे। Scan copy of Aadhaar card, Aadhaar card का स्कैन कॉपी भी यहाँ पर अपलोड करेंगे। तो ये नौ पॉइंट है, तो नौ पॉइंट पर नौ सर्टिफिकेट अपलोड करना है। ये सारा डॉक्यूमेंट जैसे कि यहाँ जब तक अपलोड नहीं करेंगे not uploaded लिखा रहेगा, और अपलोड हो जाएगा तो अपलोडेड लिखा जाएगा। अपलोड कर देंगे तो आप कुछ और सोचना है कि कुछ गलती क्या है, चेक किया है, कुछ करना है, तो सेव एज ड्राफ्ट कर दीजिए, और अगर सब कुछ सही सही है तो फाइनल सबमिट कर देना है। This section of applicant form also divided in three segments of information as mention below. यहाँ भी तीन पार्ट में ये फॉर्म था। पहला है कॉन्टैक्ट डिटेल, दूसरा स्कीम डिटेल्स और अपलोड डॉक्यूमेंट्स। कॉन्टैक्ट डिटेल में आपने ये भरा था, ऊपर को ही अभी फिर से समझाया जा रहा है। स्कीम डिटेल्स में ऑटोमेटिक आ गया था। और तीसरा में कौन कौन से डॉक्यूमेंट आप अपलोड किए उसका यहाँ पर लिस्ट दिया गया है। जैसे जैसे लिस्ट में जो नाम है उस जगह उस डॉक्यूमेंट को अपलोड करते जाना है। On clicking final submission application is finally submitted. और जब आपका पूरी तरह से संतुष्ट हो जाए कि सही सही फॉर्म भरा गया तो आपको फाइनल सबमिट कर देना है। बाद में आपको फिर चेंज नहीं हो पाएगा, इसलिए सोच समझ के करना है। Student can also take the print of the application if needed. और इस फॉर्म को जब आप भर दिए तो इसको प्रिंट भी कर लेना है, तीसरे नंबर ऑप्शन पर प्रिंट your application से। और प्रिंट जब कर लेंगे तो इसको जमा भी करना पड़ता है। सारा डॉक्यूमेंट जो अटैच किए हैं वो सबको हार्ड कॉपी के रूप में लगा करके अपने संस्थान में आपको जमा करना चाहिए।
या प्रिंट ऑप्शन है, प्रिंट कर लेना है। This will complete the online submission process for applying scholarship on the national scholarship portal. और तब आपका यहाँ पर कंप्लीट होगा ये एप्लीकेशन फॉर्म ऑनलाइन किया हुआ। Guidelines for filling the online renewal of scholarship application form on national scholarship portal for दो सोलह सत्रह। अब ये तो ऊपर में बात जो की गई थी वो फ्रेश ऑनलाइन एप्लीकेशन जिनको डालना है उनके लिए है, लेकिन मान लीजिए पिछले साल किसी विद्यार्थी ने फ्रेश ऑनलाइन एप्लीकेशन डाला है और इस साल उनको क्या करना है, क्या फिर से फ्रेश करना होगा? तो नहीं, उनको सिर्फ रिन्यूअल करना है, क्योंकि उनके पास यूज़र आईडी और पासवर्ड पहले से उपलब्ध है पिछले साल का ही, तो वो रिन्यूअल करेंगे। तो वैसे विद्यार्थी किस स्टेप से जाएंगे, क्या-क्या उनको करना है, स्क्रीन पर क्या दिखेगा अगर खुद करेगा तो वो यहाँ पर बताया गया है। ये भी फॉर स्टूडेंट है, विद्यार्थी के लिए है कि those students who are already got the scholarship from on NSP portal, पिछले साल जिन्होंने एनएसपी का फ़ायदा लिया है, छात्रवृत्ति पाया है, need not require to registered again, उनको दोबारा रजिस्टर करने की ज़रूरत नहीं है। They have to log in with their last year application ID and password to renew their online scholarship application for this academic year. तो उनको पिछले साल वाला ही आईडी और पासवर्ड से लॉगिन करके आगे बढ़ना है, फिर से रजिस्टर नहीं करना है। All applicant applying for renewal renew scholarship application are required to update their Aadhaar number and mobile number. जो भी रिन्यूअल करेंगे उनको आधार नंबर और मोबाइल नंबर से अपडेट करना जरूरी है। Applicants are advised to go through the information bulletin carefully and acquaint themselves with all requirements in respect to fulfill in the renewal scholarship form on National Scholarship Portal सोलह सत्रह। यानी आपको सभी नियम का जानकारी कर लेना है, पहले से पढ़ लेना है, समझ लेना है। It will be sole responsibility, वही विद्यार्थी का यहाँ पर जिम्मेदारी तय होता है, यही बताया गया है। गलती पाया जाएगा तो किसी भी लेवल पर तो फिर एक्शन लिया जाएगा और अगले पाँच साल तक आपको ब्लैक लिस्टेड किया जा सकता है। ये पहले भी वही नियम था, वही नियम यहाँ रखा गया है इसके लिए भी। और सभी डिटेल्स जो है आपको फाइनल सबमिट करने के पहले एक बार चेक कर लेना है, क्या है कि बाद में फिर आपको चेंज नहीं किया जाएगा। रिन्यूअल फॉर्म भी ऑनलाइन ही जमा होगा, ऑफलाइन रिन्यूअल फॉर्म नहीं लिया जाएगा। और जहाँ स्टार मार्क्स है वो ज़रूरी है। To renew online scholarship application the following steps to be taken. कौन कौन सा स्टेप टेकन किया जाएगा, लिया जाएगा, तो वही इस वेबसाइट है scholarship dot G O V dot in पर जाना है और यहाँ पर अप्लाई फॉर रिन्यूअल लिखा हुआ जो दूसरा कॉलम है उस पर क्लिक करना है, जो होम पेज पर दिया हुआ है। पहले हमने अप्लाई फॉर फ्रेश पर क्लिक किया था, अब अप्लाई फॉर रिन्यूअल पर क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो क्या होगा, देखते हैं क्या खुलता है। तो log in using your registered email ID and password, आपको यहाँ पर ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल करके आपको यूज़र आईडी जो है, रजिस्टर्ड ईमेल आईडी और पासवर्ड यहाँ पर डाल करके आपको क्या करना है, लॉगिन करना है। Applicant applying for renewal can use their old registration user registration ID. आपको यहाँ पर पुराना वाला रजिस्ट्रेशन आईडी ही यूज करना है। After successful login welcome page appear. जैसे लॉगिन आप करेंगे तो आपको इस तरह से welcome page खुलेगा, जैसे कि welcome S के राहुल राजा लिखा हुआ है, तो आपके नाम से ये welcome होगा। फिर ऑन क्लिकिंग रिन्यू एप्लीकेशन, इसमें जो है आप देखेंगे रिन्यू एप्लीकेशन यहाँ पर दिया हुआ है, चेक योर स्टेटस भी दिया हुआ है, प्रिंट योर एप्लीकेशन दिया हुआ है। ये लेफ्ट साइड में मेनू बना है, इसमें रिन्यू एप्लीकेशन पर क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने फिर से एक फॉर्म खुल जाएगा जो लगभग आधा भरा रहेगा। तो इसको एक बार करेक्ट कर लेना है, फिर से फॉर्म भर लेना है, सारा डिटेल्स आपको यहाँ पर डालना है। जैसे फ्रेश में डाले थे वैसे ही यहाँ पर भी तीन सेक्शन है, रिन्यूअल डिटेल्स डालना है, एकेडमिक डिटेल्स डालना है, बैंक बेसिक डिटेल्स आपको डालना है जिसमें बैंक अकाउंट वगैरह भी है। तो दो मार्क्स एज स्टार है, स्टार मार्क्स वाले को आराम से लिखना है, सही सही लिखना है, जिसमें Aadhaar number, bank passbook, mobile number, previous class में कितना परसेंटेज आया, एडमिशन फ़ी कितना है, ट्यूशन फ़ी कितना है, मिसलेनियस फ़ी कितना है, सारा डिटेल्स आपको सही सही भरना है। After adding all the required data click save and continue और टू व्यू पेज। और सेव एंड कंटिन्यू करके यहाँ पर देखिए सेव एंड कंटिन्यू लास्ट में लिखा हुआ था, उसको करके आगे बढ़ जाना है। आगे बढ़ेंगे तो फिर ये दूसरा पेज खुलेगा, इसमें कॉन्टैक्ट डिटेल्स देना है आपको, ये पहले भी दिए हुए हैं। अप्लाइड क्या स्कीम है, merit cum means scholarship for professional and technical courses, जो भी कोर्स आपका है वो यहाँ पर अप्लाई किया हुआ पहले से है तो इसलिए वही रहेगा। और फिर डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना है दोबारा से, दोबारा सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है। तो जो जो भी सर्टिफिकेट यहाँ पर मांगेगा उसको अपलोड करके फाइनल सबमिट कर देना है। If required applicants can also upload his her certificates before final submission. आप जो है सर्टिफिकेट अपना सबमिट करने के पहले ही लोड कर सकते हैं, बाद में नहीं। On clicking final submission, final submit जब कर देंगे तो आपका एप्लीकेशन फाइनली सबमिटेड हो जाएगा। Student can also take the print of the application if needed. आप एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट भी निकाल सकते हैं। गाइडलाइन फॉर ऑन गाइडलाइंस जो है of online verification of registered applicants by institute and under national scholarship portal सोलह सत्रह है। अब Institute कैसे इसको वेरीफाई करेगा उसके लिए आगे नियम बताया गया है। Institute सेक्शन में है कि this section deals with the institute related activities ranging from the profile updating of institute to the verification of applicants Application availing for national scholarship सोलह सत्रह। अब ये अपडेट प्रोफाइल को करना है, Institute का काम है। Institute प्रोफाइल अपडेट्स क्या है? An institute level user can change the profile of an institute and can make necessary changes to update the information of the institute. संस्थान के कर्मचारी ही इसके डाटा को चेंज कर सकते हैं। Institutes add and update details, इसमें अंडर this portal institute जब लॉगिन करेगा तो institute are facilitated to update its course level, courses and course fee. तो कोर्स वाले जो है क्या क्या फ़ी लग रहा है, कौन कौन से कोर्स हैं, तो वो सबको ये कॉलेज के जो एम्प्लॉई हैं वो इसको एडिट करते हैं, जो एडमिशन एडमिनिस्ट्रेशन जो देखते हैं वो करते हैं। ऐसे जनरली सब प्रिंसिपल के नाम से होता है, लेकिन वो उनके कंप्यूटर इंचार्ज करते हैं। The institute का प्रोफाइल वगैरह सब कुछ डन किया जाता है वहाँ पर एडवांस में, so that the student can apply for the scholarship. इस स्टूडेंट अप्लाई कर रहा है, एप्लीकेशन डाल रहा है स्कॉलरशिप के लिए, उसके पहले ही संस्थान को, Institute को अपना डाटा इस पोर्टल पर डाल देना होता है ताकि उनका लिस्ट वहाँ पर आ जाए, उनका नाम आ जाए, ताकि विद्यार्थी फॉर्म आपके नाम से भर सके। The step by the step by step presentation क्या करना है, कैसे करना है Institute को, वो यहाँ पर दिखाया गया है। देखिए, login to institute account, institute accounts में ही लॉगिन करना है। उनको यूज़र आईडी पासवर्ड दिया गया है, वो करेंगे तो जैसे वो करेंगे तो यहाँ पर देखिए क्या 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 कॉलम है। कॉलेज वाले को दिखेगा ये एप्लीकेशन वेरिफिकेशन के लिए कौन कौन सा आया है वो यहाँ पर दिख रहा है। फिर एप्लीकेशन री वेरिफिकेशन के लिए कितना रिक्वेस्ट आया है, एप्लीकेशन रिन्यूड वेरिफिकेशन कितना हुआ है, प्रोफाइल एडिट करना है, ऐड अपडेट डिटेल्स करना है, सब्जेक्ट वगैरह चेंज करना है, तो ये सारा यहाँ पर डाटा सामने बगल में दिखेगा। जैसे total number of application received, तो इस कॉलेज में जितने विद्यार्थी ने ऑनलाइन अप्लाई किया है उतना नंबर यहाँ दिख जाएगा कि कितने लोगों ने फॉर्म भरा है, कितने लोगों का वेरीफाई हो गया है, कितने लोगों का रिजेक्टेड हो गया है, सारा लिस्ट यहाँ पर दिखेगा। प्रोफाइल एडिट करके कॉलेज अपने कोर्सेज को चेंज कर सकता है, कुछ ऐड कर सकता है, कुछ कोर्स बंद हो गया तो उसको भी यहाँ से हटा सकता है। ये सब कॉलेज की बात है, इसलिए इस पर विशेष हम जोर नहीं डालेंगे। अपलोड करना है, ये कॉलेज की बात है, स्टूडेंट के लेवल का ये चीज़ नहीं है, तो इसलिए ज़्यादा इस पर बहस नहीं करते हैं। फाइनल सबमिट ये कॉलेज वाले को करना है और जो भी कोर्सेज उनको ऐड करना है, अपडेट करना है, वो सारा चीज़ कितना फ़ी लगता है वो सब चीज़ कॉलेज वाले करेंगे, इसलिए इस पर भी ज़्यादा जोर हम नहीं डाल रहे हैं। इससे जो है स्टूडेंट को ये पता चलेगा कि कौन-कौन से वो कोर्स वहाँ पर है। जब आप छात्रवृत्ति का फॉर्म भरेंगे तो वहाँ पर आपको वो चीज़ दिखेगा कि उस कॉलेज के कौन-कौन से कोर्सेस हैं, वो ड्रॉप डाउन मेनू में दिखता है। क्लिक करने पर नीचे जो नीचे की तरफ तीर रहता है वहाँ पर दिखता है कि कौन-कौन से इसमें कोर्स है। ऑप्शंस आपको दिखेगा कि इस कोर्स, इतने कोर्स में से आप किस कोर्स के विद्यार्थी हैं।
चूँकि ये सब्जेक्ट जो है, ये स्कॉलरशिप पढ़ने वाले विद्यार्थी को मिलता है तो आप जिस कॉलेज का नाम डाल रहे हैं उस कॉलेज में कौन से कोर्स में आप एडमिटेड हैं ये बताना होता है। ऑफर्ड कोर्स लेवल ये सब इस तरह से वहाँ पर दिखता है। कोई कोर्स कॉलेज का बंद हो गया तो यहाँ पर डिलीट भी वो कर सकते हैं और कोई नया कोर्स आया तो वो बढ़ा भी सकते हैं। फिर है clicking on add and update courses level, वो आगे कोर्स को जोड़ते हैं घटाते हैं। इस तरह से यहाँ पर ये आ, इसका दिख रहा है कॉलेज Institute का एक्सप्लेन विद एग्जांपल, यहाँ पर एग्जांपल के माध्यम से पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेस है उसको ऐड करके दिखाया जा रहा है। इस पर भी हम लोग उतना बात नहीं करेंगे, ये सारा चीज़ कॉलेज के लेवल का बात है, विद्यार्थियों के लेवल का नहीं बात है। कितना कोर्स फ़ी है वो सारा वो लिखेंगे, एडमिशन फ़ी कितना, ट्यूशन फ़ी कितना, अदर्स फ़ी, मिसलेनियस फ़ी, तो वो इस तरह से टेबल में दिखता है। ये सारा काम भी विद्यार्थियों के लिए नहीं है। अब देखिए यहाँ पर है after adding and updating details, जब डिटेल्स कर देते हैं वो कंप्लीट, तो एप्लीकेशन वेरिफिकेशन करने के लिए इस तरह से जैसे कॉलेज का होम पेज खुलेगा तो इस तरह से वहाँ पर आता है कि इतने कौन-कौन से विद्यार्थी ने फॉर्म भरा है उसका लिस्ट इस तरह से यहाँ आ जाएगा, और जिसका एप्लीकेशन आईडी, फादर्स नेम लिखा रहता है और नेम और फादर नेम दोनों रहेगा, मोबाइल नंबर कितना है, कौन से कोर्स में एडमिटेड है, नेम ऑफ स्कीम किस स्कीम के तहत उन्होंने अप्लाई किया है, और व्यू डिटेल्स उन्होंने कौन-कौन सा अपलोड यहाँ पर किया है डॉक्यूमेंट्स, वो सारा चीज़ यहाँ पर दिख जाएगा व्यू डिटेल्स में। तो कॉलेज व्यू डिटेल्स में जा कर के उस विद्यार्थी के डिटेल्स को चेक करते हैं और सही पाया जाता है तो वेरीफाइड करते हैं। यहाँ पर जब सब देख चेक कर लेंगे तो ऑल टिक करके सेलेक्ट ऑल जो है सेकंड लास्ट कॉलम उसमें करके वेरीफाई ऑल कर सकते हैं। किसी का अगर गलती हो गया तो उसको रिजेक्ट भी कर सकते हैं। तो ये सारा काम कॉलेज का है, वो सब कुछ चेक करने के बाद ही उसको वेरीफाई करते हैं और अपडेट करते हैं। On clicking verify reject defect, अगर सही है तो वेरीफाई हो गया, कुछ गलती है तो रिजेक्ट हो जाएगा, और कुछ ऐसा गलती है जिसको सही किया जा सकता है तो डिफेक्ट किया जाएगा और आगे उस पर रिमार्क डाला जाएगा। एक एक करके भी किया जा सकता है। एक जैसे यहाँ पर क्लिक किया गया है आफ्टर सेलेक्टिंग एनी अप्लीकेंट्स, एक अप्लीकेंट को सेलेक्ट करके और ऑल अप्लीकेंट्स सभी को भी सेलेक्ट करके आगे बढ़ा जा सकता है, वेरीफाई किया जा सकता है। On clicking selected applicant user can view the complete detail of applicant individually. एक को सेलेक्ट करके अगर वो व्यू डिटेल्स करेंगे तो उस विद्यार्थी का सारा फॉर्म जो भरा है उसने वो डिटेल्स इस तरह से पूरा पेज में दिखेगा। उस पेज में सब कुछ जब दिख जाए तो उसमें रिमार्क लास्ट वाला कॉलम जो है वो रिमार्क है, वो कॉलेज वाले इसको यहाँ पर रिमार्क डालेंगे कि सब कुछ अगर सही है तो सही उसमें रिमार्क में कुछ नहीं डालेंगे, यस यस कर देंगे। कुछ अगर गलती है तो वहाँ पर लिखेंगे नो, कैटेगरी अगर कुछ गलती है, जैसे यहाँ पर उदाहरण दिया गया है कैटेगरी is not okay, तो उसको यहाँ पर नोमेटिक करके रिमार्क कर दिया गया। तो जहाँ जहाँ नो देखेंगे, जो जो गलतियाँ हैं डिफेक्टिव है, वहाँ पर क्या गलती है वो बताया गया है। और जब बताया गया ये तो ये वेरीफाइड नहीं होगा, डिफेक्टिव होगा, और डिफेक्टिव होगा तो विद्यार्थी को फिर से मौका मिलेगा कि वो सही उसको करके रीवेरिफिकेशन के लिए रिक्वेस्ट डाले। यही यहाँ पर कहा गया है, बताया गया है, करेक्शन डन कर दिया गया तो application form will be reappeared reappeared for reverification, सामने फिर से फॉर्म दिख जाएगा। If user verify applicant with no defect, और यूजर अगर देखता है कि कोई डिफेक्ट नहीं है तो applicant form will be approved at institute level, तो संस्थान उसको वहीं पर अप्रूव्ड कर देता है। तो इस तरह से Institute लेवल पर, संस्थान लेवल पर, कॉलेज लेवल पर वो अप्रूव्ड हो जाता है। On clicking reverification icon from dashboard, अब री अब जो डिफेक्टिव वाला अगर चला गया तो विद्यार्थी उसको सही करके डाटा को फिर से जब देते हैं तो यहाँ पर रीवेरिफिकेशन वाले कॉलम में ये दिखता है। तो वही कह रहा है कि जब रीवेरिफिकेशन पर क्लिक करेंगे तो डैशबोर्ड पर the page appeared with data displaying applicant form for reverification, तो रीवेरिफिकेशन के लिए जितने लोगों का रिक्वेस्ट है वो यहाँ पर दिखेगा। तो एक बार फिर से चेक कर लीजिए, चेक कर लेंगे कॉलेज वाले और सही पाया जाएगा इस तरह से, तो सब कुछ यस करके उसको वेरीफाई कर दिया जाएगा। कुछ गलतियाँ होगी तो फिर से वो आगे वेरीफाई नहीं होगा, छोड़ छोड़ दिया जाएगा। On clicking applicants renewal verification the page appeared highlighting application for renewal applied by previous session applicant, तो वो हाईलाइट करके दिखेगा ये कि कौन कौन सा रीवेरिफिकेशन के लिए आया है, और उसको जब आप वेरीफाई कर दीजिएगा तो आगे फिर वो खुल जाएगा और सही जगह पर आ जाएगा। States status of pre and post matric registration, अब है कि ये तो fresh और रिन्यूअल दोनों के लिए एप्लीकेशन हो गया। अब कोई थर्ड पर्सन है जो विद्यार्थी नहीं है, जो स्कॉलरशिप का फ़ायदा नहीं ले रहा है और ना कॉलेज संस्थान वाले हैं, अलग से थर्ड पर्सन है, तो वो कैसे इसका डाटा देख सकता है, उसके लिए यहाँ पर कहा गया है कि आपको एक क्रोम से खोलना है इसके पेज को, scholarship dot G O V dot in को, और क्लिक करना है मिनिस्ट्री गेस्ट लॉगिन पर जो होम पेज पर है। और इस पर जब क्लिक करेंगे तो आपको क्या-क्या दिखेगा वो बताया गया है कि आपको एक लॉगिन, गेस्ट लॉगिन पेज आपको मिलेगा और वहाँ पर प्रेजेंटेशन आपके सामने रहेगा पी एफ एम एस का कि स्टेट वाइज तत्काल कोटा अलॉटेड कितना किया गया है, एप्लीकेशन रिसीव्ड अगेंस्ट कोटा, और उस कोटा के अंतर्गत कितने लोगों ने अप्लाई किया है।
टोटल वेरीफाइड एप्लीकेशन कितने वेरीफाइड हो गए हैं और कितने लोगों को पैसा भेज दिया गया है, ये सब चीज़ यहाँ पर चार्ट में दिखेगा। ये डाटा कोई भी देख सकता है गेस्ट लॉगिन करके। Application verify verify by state और application verify by P F M S P M F S से जब वेरीफाई हो जाएगा तो उनको इसका अर्थ है कि पैसे भी उनके अकाउंट में चला गया। State registration icon to verify the number of verify state wise registration. आप स्टेट वाइज किस स्टेट में कितना रजिस्ट्रेशन हुआ है, इस तरह से डाटा भी आप चेक कर सकते हैं। तो एक राज्य पर आप क्लिक करेंगे तो उस राज्य, देखिए टोटल पहले पूरे राज्य, हर राज्य के कितने वेरिफिकेशन यहाँ पर हुआ है वो दिखा गया है। अब किसी विशेष राज्य का देखना है तो उस राज्य पर क्लिक करेंगे। तो क्लिक करेंगे तो वहाँ इस चाहेंगे इस फाइल को तो एक्सपोर्ट करके आप इसको लोड भी कर सकते हैं, प्रिंट भी निकाल सकते हैं और आगे उस पर क्लिक करके आप उस राज्य के कितने ज़िले और कितने ज़िले में क्या कितना लोगों का रजिस्ट्रेशन हुआ है वो देख सकते हैं। ज़िले पर क्लिक करें, क्लिक करेंगे तो उस ज़िले में कितने ब्लॉक्स हैं, ब्लॉक्स का आपको नाम आएगा। ब्लॉक्स में कितने लोगों का रजिस्ट्रेशन हुआ है हर ब्लॉक का वहाँ पर बताया जाएगा। आप एक ब्लॉक को भी आप क्लिक करेंगे तो उस ब्लॉक में कितने लोगों का सिलेक्शन हुआ है वहाँ पर लास्ट में स्टूडेंट का नाम के साथ डिटेल्स आएगा। तो आपको ब्लॉक लेवल पर जाकर के विद्यार्थी का नाम पता चलेगा कि किसका किसका ये सिलेक्शन हुआ है, उसका आईडी क्या है और किस स्टेट से आया है, कौन सा स्कीम के अंतर्गत उस, उसको फ़ायदा मिला है और यूज़र आईडी क्या है। यही इस पेज में बताया गया है। इसको भी आप एक्सपोर्ट ऑप्शन से एक्सएमएल या एक्सेल या कोई सीएसवी पॉइंट में आप इसको सेव कर सकते हैं, लैपटॉप में रख सकते हैं। Once the data saved, user can view the details in save file. जब आप डाटा सेव कर लिए तो जैसे पीडीएफ सेव करके देखते हैं वैसे इसको भी देख सकते हैं। Status of pre and post matric registration, आप अब रजिस्ट्रेशन करा चुके हैं, कुछ दिनों के बाद आपको देखना है कि हमारा क्या स्थिति है, तो आप स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। तो चेक आपको यहीं पर इसी पेज पर होगा। तो यहाँ पर देखिए pre and post scheme registration है, तो यहाँ पर pre and post matric registration पर क्लिक करेंगे तो वो क्लिक करने के बाद आपको नंबर यहाँ पर दिखने लगेगा। या आपको अपना देखना है सिर्फ तो लॉगिन करके आपको देखना होगा। अगर कोई इस वेबसाइट से या इस स्कॉलरशिप योजना से कोई शिकायत है तब आपको क्या करना है, तब आपको कंप्लेन करना है। तो कंप्लेन करने के लिए क्या प्रोसेस है तो वो यहाँ पर देखिए, online process of applying complaints in NSP, उसका ये तरीका है। यही वेबसाइट पर जाना है और ये जो ऊपर में अबाउट अस के बगल में कंप्लेंट्स है उस पर क्लिक करना है।
इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने क्या खुलेगा, इस तरह का पेज। इस पेज में आपको डिटेल्स डालना है। डिटेल्स क्या क्या है, student please provide application ID डालना है और institute institutions please provide institution ID, यानी कंप्लेन तो कोई भी कर सकता है, स्टूडेंट भी कर सकता है, संस्थान भी करेगा, Institute भी करेगा। तो Institute कर रहा है तो Institute अपना आईडी डालेगा, स्टूडेंट कर रहा है तो स्टूडेंट अपना आईडी डालेगा। तो एप्लीकेशन अप्लीकेंट का टाइप क्या है वो बताएगा यहाँ पर, विद्यार्थी की, की संस्थान है। कंप्लेंट फॉर ईयर किस साल के लिए कंप्लेंट कर रहे हैं। एप्लीकेशन इंस्टीट्यूशन आईडी, आपका आईडी क्या है, नेम क्या है, ईमेल क्या है, मोबाइल नंबर क्या है, और स्टेट ऑफ डोमिसाइल किस राज्य के हैं, कौन से स्कीम के अंतर्गत आपने अप्लाई किया था या शिकायत है, और कैटेगरी क्या है, कैप्चा डालना है, और नीचे ये जो बॉक्स दिया है इसमें आपको अपना लेटर लिखना है मैक्सिमम 500 वर्ड में, इसको इंग्लिश में लिखना है, ये भी ध्यान रखना है। और तब आपको सबमिट करना है। सबमिट करेंगे तो आपका कंप्लेन लेटर के माध्यम से ये एनएसपी के वेबसाइट पर चला जाएगा। Log in to the complaint portal through user ID to view the complaint status. अब आपको कंप्लेन कर दिए, उसका क्या स्थिति है कुछ दिनों के बाद आपको चेक करना है, तो व्यू एप्लीकेशन स्टेटस पर क्लिक करना है और वहाँ पर अपना एप्लीकेशन आईडी ही डालना है। कंप्लेन आपने भले किया हो लेकिन आपके आईडी से ही आपको पहचाना जाएगा, तो वहाँ पर आईडी डाल करके व्यू कंप्लेंट स्टेटस में आप चेक करेंगे तो आपको स्टेटस, आपके स्टेटस में क्या हुआ है वो यहाँ पर बताएगा। इस तरह से जैसे दिखता है, complaint one, complaint status pending, एक कंप्लेंट आपने किया है जो पेंडिंग है, ये नाम क्या है, कंप्लेंट कब क्या है, डेट, और reply for the complaint, reply आया है कि नहीं आया है तो क्या आया है वो इसमें इस टेबल के रूप में आपको दिखेगा। This will complete the online process of applying and viewing complaint status process for NSP. ये प्रोसेस है अप्लाई करने का और देखने का कंप्लेंट। तो इस तरह से हम लोग लास्ट पेज पर आ गए हैं। तो यहाँ पर हम लोगों ने सीखा कि एनएसपी का फ़ायदा लेने के लिए जिनका सिलेक्शन हो गया है उनको कैसे अप्लाई करना है, fresh एप्लीकेशन कैसे डालना है, Renewal एप्लीकेशन कैसे डालना है, Institute कैसे वेरीफाई करता है, कैसे कोर्सेज को ऐड करता है या डिलीट करता है, और लास्ट में बताया गया कि Institute या एप्लीकेंट्स कैसे कंप्लेन करता है और अपने स्थिति को, स्टेटस को कैसे चेक करता है। तो हम लोगों ने लगभग मुख्य बातें जो एनएसपी का है उस पर चर्चा कर ली है। ये केंद्र सरकार के द्वारा ही ये प्रोसेस बताया गया है, ये पीडीएफ डाला गया है। ये सोलह सत्रह का ही सेशन का के समय ये शुरुआत की गई थी और ये उसी समय का लेटर है। इसमें जो नियम वर्णित है वो आज भी मान्य है, आज भी इसी नियम पर एप्लीकेशन डाला जाता है। तो इसमें आपको ध्यान रखना यही है कि जो भी रिक्वायरमेंट था डाटा का, जो अपलोड करना है वो सारा डाटा आपके पास उपलब्ध होने चाहिए, तभी आपका फॉर्म भरा पाएगा और एक्सेप्ट होगा। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर कुछ और बातों के साथ अन्य वीडियो में। अभी के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।